नमस्कार, मैं हेमंत बघेल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में। मैंने अपने कम्युनिटी टैब में एक क्वेश्चन पूछा था, तो क्वेश्चन इस प्रकार से है कि अकबर के शासनकाल में कौन सा स्थान कभी भी मुगलों की राजधानी नहीं थी। अकबर के समय में बताना है कि अकबर के समय में कौन सा स्थान मुगल साम्राज्य की राजधानी नहीं थी। तो आप लोग जैसा कि देख पा रहे हैं, अधिकतर बच्चों ने आंसर किया है लाहौर। तो देखो, अकबर के समय में जो लाहौर है वो मुगलों की राजधानी थी। यहाँ आपका जो सही आंसर होगा ना वो होगा दिल्ली। दिल्ली जो है अकबर के समय में मुगलों की राजधानी नहीं थी। देखिए, सबसे पहले क्या था, अकबर ने अपनी जो राजधानी आगरा को बनाई और उसके बाद फिर फतेहपुर सीकरी का जब निर्माण हुआ तो उस समय फिर ये फतेहपुर सीकरी चला गया राजधानी। फिर उसके बाद फतेहपुर सीकरी से राजधानी लाहौर शिफ्ट किया गया और अंततः फिर से एक बार आखिर में आगरा राजधानी आ गया। तो इस पर मैंने अलग से एक डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, उसको आप लोग जरूर देखिएगा। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। और रही बात दिल्ली की, तो दिल्ली को जो अपने शाहजहां है उसने दिल्ली में शाहजहानाबाद नामक नगर की स्थापना की और दिल्ली को अपनी राजधानी बनाई। ये 1648 में शाहजहां द्वारा शाहजहानाबाद जो दिल्ली के अंतर्गत ही आता है उसको 1648 में दिल्ली की मुगलों की राजधानी बनाई गई। लेकिन अकबर के समय में दिल्ली मुगलों की राजधानी नहीं थी। पहले आगरा थी, फिर फतेहपुर सीकरी, फिर लाहौर, फिर आगरा। तो I hope कि आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि जितने भी लोग इसमें कंफ्यूज हैं उनका कंफ्यूजन दूर हो सके। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।